किसान भाइयों नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Dhakad agriculture में। इस वीडियो में हम बात करेंगे BSF के प्रायक्सर फंगीसाइड के बारे में, साथ ही सुमिटोमो कंपनी के स्वाधीन फंगीसाइड के बारे में। दोनों फंगीसाइड में से किस फंगीसाइड का रिजल्ट अच्छा मिलता है, कौन सा फंगीसाइड हमें अपनी फसलों में उपयोग करना चाहिए, इसके बारे में इस वीडियो में हम डिटेल के साथ में बात करेंगे और अंत में निष्कर्ष निकालेंगे कि कौन सा फंगीसाइड हमारी फसलों के लिए बेस्ट रिजल्ट देता है। तो आप इस वीडियो को अंत तक पूरा देखें। साथ ही चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे स्क्रीन पर एक सब्सक्राइब का बटन है, उसे दबाकर चैनल को सबसे पहले आप सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही वीडियो को लाइक और अधिक से अधिक किसान भाइयों तक वीडियो को शेयर जरूर कीजिए। बात करते हैं फंगीसाइड्स के बारे में, तो सबसे पहले बात करेंगे BSF के प्रायक्सर फंगीसाइड के बारे में। किसान भाइयों, BSF के प्रायक्सर फंगीसाइड के बारे में अगर बात की जाए तो इसके अंदर दो टेक्निकल पाए जाते हैं। पहला पायराक्लोस्ट्रोबिन और दूसरा फ्लुक्सा पायरोक्साइड। ये दोनों टेक्निकल इसके अंदर पाए जाते हैं। अब यह कई प्रकार की फंगस को कंट्रोल करता है, जैसे कि downy mildew, powdery mildew, rust, pod blast, anthracnose, rhizoctonia जैसी कई खतरनाक फंगस को यह आसानी से कंट्रोल कर लेता है। और इसका रिजल्ट स्प्रे करने के बाद 20 से 25 दिनों तक हमारी फसल में देखने को मिलता है। यानी कि इसको हम एक बार अपनी फसल में उपयोग करेंगे तो 20 से 25 दिनों तक यह हमारी फसल में किसी प्रकार की फंगस का अटैक नहीं होने देगा। किसान भाइयों, यह बहुत ही शानदार फंगीसाइड है और इसका उपयोग करने से फंगस तो कंट्रोल होती ही है, साथ ही फसल में हमें नई चमक धमक देखने को मिलती है, हमारी फसल कलर पर आती है, हरापन पर आती है। तो इसका उपयोग 120 ml प्रति एकड़ की दर से किया जाता है और 120 ml की जो मार्केट में रेट होती है वो 800 से लेकर 1000 रुपए के आसपास तक रहती है। अब दूसरी ओर अगर स्वाधीन की बात की जाए तो इसके अंदर भी दो टेक्निकल पाए जाते हैं। इसके अंदर पहला टेक्निकल टेबुकोनाजोल और दूसरा सल्फर, यानी कि टेबुकोनाजोल और सल्फर दो चीज़ें इसके अंदर पाई जाती हैं। अब इसके बारे में बात करें तो यह भी कई प्रकार की फंगस को कंट्रोल करता है, जैसे कि rhizoctonia, pod blast, powdery mildew, downy mildew, anthracnose. इसके अलावा कुछ छोटी मोटी फंगस को भी यह कंट्रोल कर लेता है। किसान भाइयों, अगर इसके रिजल्ट की बात करें तो जब हम इसका स्प्रे करते हैं तो स्प्रे के बाद 10 से 15 दिनों तक इसका असर देखने को मिलता है। यह पूरी तरीके से सिस्टमेटिकली काम करते हैं। दोनों जो फंगीसाइड हैं सिस्टमेटिक तरीके से काम करते हैं, लेकिन प्रायक्सर का रिजल्ट हमें लंबे समय तक देखने को मिलता है। वहीं स्वाधीन का असर जो है लगभग 10 से 15 दिनों तक ही हमें देखने को मिलता है।
किसान भाइयों, अगर स्वाधीन की मात्रा के बारे में बात की जाए तो इसकी मात्रा जब आप फसल में उपयोग करते हैं तो लगभग 400 से 500 ग्राम प्रति एकड़ की दर से रखी जाती है। अब दोनों फंगिसाइड के बारे में हमने बात की, अब बेस्ट कौन सा है इसके बारे में बात करें तो देखिए किसान भाइयों, अच्छा रिजल्ट तो BSF के प्रायक्सर का ही मिलता है, लेकिन इसका उपयोग हमें तब करना चाहिए जब हमारी फसल में ज़्यादा मात्रा में फंगस का अटैक हो रहा है। अगर कहीं कहीं पर फंगस का अटैक है तो आप स्वाधीन का उपयोग कर सकते हैं। इससे फंगिसाइड भी आपकी फसल में काम करेगा, साथ ही जो सल्फर है उससे फसल को ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। तो आप बेस्ट रहेगा कि आप जो है कम अगर फंगस आपकी फसल में है तो आप स्वाधीन का ही उपयोग करें, लगभग 400 से 500 ग्राम प्रति एकड़। और ज़्यादा मात्रा में फंगस है, काफ़ी ज़्यादा फंगस है, तो आप BSF के प्रायक्सर का उपयोग कर सकते हैं। स्वाधीन का खर्चा लगभग 500 से 600 रुपये प्रति एकड़ की दर से आता है। वहीं प्रायक्सर का खर्चा दो गुना देखने को मिलता है, यानी कि हज़ार रुपये के आसपास तक प्रति एकड़ खर्चा हो जाता है। तो आप आपकी फसल के हिसाब से किसी एक फंगिसाइड का उपयोग अपनी फसल में कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।